Hello guys, welcome to Avyan IAS Academy. I am Vedveer and we are preparing for UGC NET. तो गाइस लास्ट क्लास में हम लोगों ने auditing के कुछ जो कॉन्सेप्ट हैं वो डिस्कस किए थे, जिसमें हम लोगों ने डिस्कस किया था, क्या डिस्कस किया था? Audit program, audit working paper, audit notes और types of audit. I hope वो वीडियो आपने ज़रूर देखी होगी। जिन लोगों ने प्रीवियस वीडियो नहीं देखी है वो हमारी प्रीवियस वीडियो को ज़रूर देखें, ताकि इससे रिलेटेड जो भी कॉन्सेप्ट हमारे डिस्कस हो चुके हैं, जिन लोगों के मिस हो गए हैं, तो वो प्रीवियस वीडियो को ज़रूर देखें और उसको लाइक, शेयर और comment करना ना भूलें। तो आप जुड़े रहें इस वीडियो के एंड तक। आज की जो वीडियो है वो बहुत ही खास रहने वाली है, जिसमें जैसा कि मैंने टॉपिक आपको लास्ट क्लास में ही बता दिया था, जिसमें हम बात करेंगे किस चीज़ के ऊपर, qualification, disqualification, appointment, removal of auditor, जो कि हमारा बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, जिसमें से क्वेश्चन आपका आता ही आता है। तो गाइस आप वीडियो में लास्ट तक ज़रूर बने रहें, आपकी जो क्लास है वो बहुत ही इम्पॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग होने वाली है। तो चलिए आज की क्लास में आगे बढ़ते हैं। चलिए, हमारी जो यूनिट चल रही है वो कौन सी चल रही है? auditing. auditing की जो बेसिक इंट्रोडक्शन क्लास और उसके जो नेक्स्ट क्लास है वो हम लोग ऑलरेडी अपलोड कर चुके हैं, तो जिन लोगों ने प्रीवियस वीडियो नहीं देखी है तो वो प्रीवियस वीडियो को जरूर देखें। चलिए आज का सबसे पहले जो हम स्टार्ट करते हैं वो स्टार्ट करते हैं ऑडिट लिमिट्स की। Under Section 44 A B के अंडर ये चीज़ें मेंशन कर दी गई हैं कि किस किसको ऑडिट करवाना कंपलसरी है और किस किस को ऑडिट करवाना कंपलसरी नहीं है, राइट। तो यहाँ पर देखिए क्या है कि अगर आप बिजनेस से बिलोंग करते हैं, बिजनेस से अगर आप बिलोंग करते हैं तो अगर total sales, turnover and receipt in the business of the previous year is more than 1 crore, अगर आपकी टोटल सेल्स, टर्नओवर या रिसिप्ट बिजनेस की 1 करोड़ से ज़्यादा है तो आपके लिए कंपलसरी है अपने अकाउंट को ऑडिट करवाना। ठीक है, आपके लिए कंपलसरी हो जाता है अपने ऑडिट को, अपने जो अकाउंट हैं उनको ऑडिट करवाना आपको कंपलसरी है। आपको एक सीए बुलाना पड़ेगा, अपने जो फर्म है, अपना जो भी बिजनेस है उसको वेरीफाई करवाना पड़ेगा, बुक्स ऑफ अकाउंट्स अपने तैयार करने पड़ेंगे और उसमें जो भी अकाउंट है उसको ऑडिट करवाना पड़ेगा, उसकी जो स्टैंप है वो लगवानी पड़ेगी। अकाउंट ऑडिट हो जाएंगे तो आपकी स्टैंप लग जाएगी, वेरीफाई हो जाएगा। इसका मतलब आपने जो भी बुक्स ऑफ अकाउंट्स अपने बनाए हैं वो सही तरीके से बनाए हैं, उसमें कोई गड़बड़ी नहीं है, कोई दिक्कत झोल आपका नहीं है। अगर आपका प्रोफेशनल है, अगर आप किसी प्रोफेशनल में डील करते हो, मतलब आप जैसे डॉक्टर्स हो, लॉयर हो, चार्टेड अकाउंटेंट हो, या इस तरीके से मतलब किसी भी प्रोफेशनल में आप डील करते हैं, आपकी प्रोफेशनल है, अगर आप कोई प्रोफेशनल वर्क आपका है, तो अगर टोटल सेल्स रिसिप्ट और professional for the previous year is more than 50 lakh, अगर आपकी 50 लाख से ऊपर अगर आपकी रिसिप्ट है या टोटल सेल्स आपकी जो है वो इससे ज़्यादा है 50 लाख से, तो उस सिचुएशन में आपको जो है वो क्या करवाना पड़ेगा, अपना ऑडिट करवाना कंपलसरी है।
ठीक है, इसमें आपका मोर देन वन सी आर और इसमें आपका मोर देन फिफ्टी। और अगर आपकी presumptive assumption under section 44 A D, 44 E, 44 A F, 44 double B और 44 triple B, if the person claim that the profit and gain from the business are lower than the profit or gain computed under the relevant section, तो इसमें अगर आपका वो ये दिखाता है कि भाई हमने जो भी प्रॉफिट और जो लॉस हमारा हुआ है वो अंडर द सेक्शन, इस सेक्शन के अंडर जितना होना चाहिए उससे लोअर है, तो वहाँ पर आपको जो है टैक्स ऑडिट के लिए आपको छूट दे दी जाती है कि अगर आप इस इस चीज़ में अगर आप आते हैं, इसकी डिटेल में हम लोग नहीं जा रहे हैं क्योंकि इतनी डिटेल में आपका नहीं आएगा। Under section 44 A D, 44 E, 44 A F, 44 double B, 44 triple B, अगर इसके अंडर अगर आपका जितना अमाउंट होना चाहिए उतना अमाउंट अगर आपका नहीं है, या एक पर्सन ये क्लेम करता है कि उसका जो प्रॉफिट और लॉस है बिजनेस से वो लोअर है जितना उसका रिलेवेंट सेक्शन में होना चाहिए, तो वहाँ पर आपको जो है इस चीज़ में कोई भी ऑडिट करवाना कंपलसरी नहीं है, आपके लिए एजम्पशन छूट दे दी जाती है। ठीक है, तो आपको ये अमाउंट आपको ध्यान रखना है, कई बार इससे रिलेटेड आपका क्वेश्चन आ जाता है, राइट रॉन्ग भी आ जाता है, ट्रू फॉल्स भी आ जाता है, स्टेटमेंट काइंड में भी क्वेश्चन आ जाता है, आपसे पूछ लेता है कि आपकी जो स्टेटमेंट है वो सही है या गलत है, या मतलब आपसे पूछ लिया कि बिजनेस में आपका 50 लाख होना चाहिए, प्रोफेशनल में 1 सी आर होना चाहिए, उल्टा कर दिया इसने। ठीक है, तो वहाँ पर ये जो उल्टा पुल्टा जो है वो आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है, क्योंकि क्वेश्चन में आपको बहुत डायरेक्ट क्वेश्चन आपको नहीं देगा, बहुत क्लियरली मैं आपको बोल रहा हूँ, बहुत डायरेक्ट क्वेश्चन आपको नहीं देगा। ठीक है, इसमें आपको अंडरस्टैंड करना पड़ेगा, कॉन्सेप्ट आपको समझना पड़ेगा, छोटी छोटी चीज़ों पे वो बता देगा आपको। जैसे अगर मान लो कहीं पे 80 लाख है, उसने 50 लाख लिख दिया, 50 लाख की जगह उसने 80 लाख लिख दिया, ठीक है, या यहाँ पर इसने 1 सी आर लिख दिया, यहाँ पे आपने 5 सी आर लिख दिया, तो उसने आपको घुमा दिया है। तो उसमें आपको बताना पड़ेगा कि ये जो स्टेटमेंट उसने लिखी है वो सही लिखी है या गलत लिखी है, तो उसमें कोई गड़बड़ी अगर आपकी है तो आप बता सकते हैं। इसमें रूल क्या कहता है हमारा इनकम टैक्स का? इनकम टैक्स में आपको जब भी आप अपना बुक्स ऑफ अकाउंट को ऑडिट करवाएंगे तो आपको ये बुक्स अपनी बनानी कंपलसरी है, ये अकाउंट तो आपको बनाने बनाने पड़ेंगे पड़ेंगे और उनको प्रोड्यूस करना पड़ेगा। एक तो कैश बुक, ठीक है, कैश बुक में आप क्या करोगे, जितने भी कैश से रिलेटेड आइटम है, रिसिप्ट हुई है, पेमेंट हुई है, वो सारी आपको दिखानी पड़ेगी, वो आपको बनाने पड़ेगा, वो आपको दिखाना पड़ेगा। तो इसमें क्या करेगा कि जितने भी हमारा it record all the receipt and payment and keep maintain day to day giving and cash balance of the each day. तो इसमें ये बताएगा कि भाई हमारा जितना बैलेंस जो है वो हमारा है, कितना हमारा इनफ्लो हुआ है, मतलब रिसिप्ट हुई है आपकी, और कितना आपका आउटफ्लो हुआ है, मतलब आपकी पेमेंट हुई है। तो उसमें डे टू डे हमारा कितनी चीज़ें हमारी आई है तो वो सारा आपको बता देगा। तो उसमें जितना भी हमारा स्पेसिफाइड है उससे ज़्यादा आपका नहीं होना चाहिए। ठीक है, जितने भी आपके जर्नल्स हैं जर्नल क्या होता है? आपकी प्राइमरी बुक्स ऑफ अकाउंट होते हैं। सबसे पहले जो एंट्री पोस्ट करी जाती है वो आपकी कहाँ पे पोस्ट करी जाती है? जर्नल में एंट्री पोस्ट करी जाती है। तो journal is a primary books of account जो आपको मेंटेन करने ही करने हैं। जैसे मतलब आपका purchase account debit to cash या purchase account debit to parties का नेम, ठीक है। तो वहां पर वो बताएगा आपको कि भाई क्या क्या चीज़ें आपकी है। ऐसे ही आप सारे ट्रांजेक्शन जो वो अपनी रिकॉर्ड करोगे और बताओगे कि भाई कौन कौन सी पेमेंट करी है, रिसिप्ट की है आपने, जो जो आइटम आपने वहाँ पर चीज़ें करी हैं, रिप्रेजेंट करी हैं, वो सारी चीज़ें आप, आपको दिखाएगा। Carbon copies of the bill, मतलब जितने भी आपके बिल्स हैं पच्चीस रुपये से ज़्यादा अगर आपके हैं तो उनको सीक्वेंस सीरियल नंबर में आपको जो है, मतलब कहने का मतलब ये है कि जितने भी बिल हैं, चाहे वो दस रुपये का, चाहे वो सौ रुपये का, चाहे वो हज़ार रुपये का, चाहे वो पाँच सौ रुपये का है, तो उनको क्या करना है आपको कि भाई आप ये नहीं कह सकते भाई इसका तो बिल हमारे पास है ही नहीं। अगर आपने पाँच हज़ार रुपये खर्च किए हैं कहीं, तो पाँच हज़ार का कहीं ना कहीं तो आपने बिल लिया होगा, तो जो बिल लिया है कहाँ पे खर्च करे आपने, तो वो सारा आपको दिखाना पड़ेगा, ठीक है। तो इसमें आपको जो है जो भी पर्सनस हैं उसके कार्बन कॉपी और जो मशीन नंबर वगैरह, जो काउंटर फोलियो वगैरह है, ये सब चीज़ें आपको रिप्रेजेंट करनी पड़ेंगी। कोई कूपन है, कोई डिस्काउंट है, कोई जो भी चीज़ें हैं, आपको बिल वगैरह जो है वो पक्का बिल आपको जो वहाँ पे लगाना पड़ेगा। ये नहीं कि आपने हाथ से ही लिख के दे दिया और अपने आप से हाथ से साइन मार दिया, ऐसा नहीं है, उसमें पक्का बिल आपको जो है वो लगाना पड़ेगा। Original bill receipt issued by the assessee in respect of the expenditure, अगर आपने कोई एक्सपेंडिचर किया है तो उस टाइम पे आपने बिल दिया होगा, मतलब उसने सामने वाली पार्टी ने आपको बिल दिया होगा, आपने कोई सामान मंगाया, एसी मंगाया, तो आपको बिल आया होगा आपके पास, तो जो बिल है उसकी कॉपी आपको लगानी पड़ेगी, ठीक है। तो वो कॉपी जो वो आपको बहुत संभाल के रखनी है, ताकि मतलब आप जब ये दिखाओगे ना कि भैया ये सामान हमने मंगाया है, तो ये सामान हमने किस किस चीज़ के लिए मंगाया है, तो ये सारी चीज़ें आपको यहाँ पर दिखानी पड़ेंगी। इन सब, इन सारे डॉक्यूमेंट्स को जो वो यहाँ पर आपको प्रिपेयर करना पड़ेगा और एज पर द लॉ आपको ये सारी चीज़ें आपको मेंशन करनी पड़ेंगी। तो नेक्स्ट जो हमारा टॉपिक है वो है हमारा appointment and removal of the auditor, कि मतलब आपका जो ऑडिटर है उसकी appointment कैसे करोगे और उसको रिमूव कैसे करोगे। ये हमारा एक बहुत ही क्रूशियल और इम्पॉर्टेंट टॉपिक है हमारे एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से। Appointment मतलब उसको कैसे अपॉइंट किया जाएगा और रिमूवल मतलब कैसे उसको हटाया जाएगा, ठीक है। क्या कहता है कि यहाँ पर आपका जो है ये इसकी जो चीज़ें हैं वो आपको ध्यान रखनी पड़ेंगी। सबसे पहली चीज कि first auditor of the company shall be appointed by the board within the thirty days from the registration of the company. जो भी बोर्ड ऑफ डायरेक्टर हैं वो उसको अपॉइंट करेंगे ऑडिटर को within the thirty days of the registration of the company, मतलब आपका रजिस्ट्रेशन ऑफ द कंपनी जिस दिन हो जाएगा उसके थर्टी डेज के अंदर। देखो इसमें दो इंपॉर्टेंट चीज है, वो क्वेश्चन में ये पूछेगा कि फर्स्ट ऑडिटर जो वो कौन अपॉइंट करता है, ठीक है, तो उसमें वो क्या बोलेगा कि विद इन मतलब जो है कौन अपॉइंट करेगा, कितने दिन के अंदर हो जाना चाहिए, जैसे 90 days, 60 days, within one year, six month, तो आपको वो घुमाएगा, लेकिन आपको एक महीने के अंदर अंदर मतलब जो वो आपको अपॉइंट करना है। किस दिन से? जिस दिन आपकी कंपनी का रजिस्ट्रेशन हुआ है, ठीक है। Otherwise members within the 90 days at an EGM. Otherwise क्या होगा कि मतलब ईजीएम मतलब एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी जनरल मीटिंग में भी आपके जो मेंबर्स हैं उसमें आपका फर्स्ट ऑडिटर अगर इसमें अपॉइंट नहीं होता है तो जो उसके मेंबर्स हैं बोर्ड ऑफ डायरेक्टर तो थर्टी डेज में कर लेगा, अगर वो नहीं कर पाता है तो उसके जो मेंबर्स हैं वो आपके 90 days at the EGM, EGM के 90 डेज तक आपका जो है उसको appointment करना ही करना है। इसमें दो अप्रूवल है, अगर बोर्ड ऑफ डायरेक्टर कर रहा है तो थर्टी डेज, अगर बाकी मेंबर्स कर रहे हैं तो आपके 90 days. Who shall hold the office till the conclusion of the first AGM. तो वो ऑफिस कब तक संभालेगा? <coughs> जब तक हमारे फर्स्ट एजीएम नहीं हो जाती है। फर्स्ट ऑडिटर फर्स्ट एजीएम के कंक्लूजन तक रहेगा ही रहेगा, ठीक है। ये चीज समझ आ गई। तो वो कब अपना वो करेगा? तीस दिन के अंदर अंदर बोर्ड ऑफ डायरेक्टर, अगर वो नहीं कर पाते तो 90 डेज के अंदर अंदर जब वो ईजीएम तक मतलब जो उसके मेंबर्स जो उसको सिलेक्ट कर लेंगे। और वो अपना ऑफिस कब तक संभालेगा? जब तक मतलब जिस दिन उसकी appointment हुई है तब से लेकर उसकी जब फर्स्ट एजीएम आपकी नहीं हो जाती है तब तक, ठीक है। Annual annual general meeting, at first annual general meeting and auditor shall be appointed to hold office till the conclusion of the sixth AGM. First auditor जो है वो तब तक अपना अपॉइंट कर दिया जाता है जब तक उसकी सिक्स्थ एजीएम नहीं हो जाती है, मतलब छः साल के लिए उसको अपॉइंट कर दिया जाता है। पहले ऑडिटर की बात कर रहा हूँ मैं, बाकी ऑडिटर की बात नहीं कर रहा हूँ। ये सिक्स मतलब जो है conclusion of the sixth AGM. Therefore auditor shall be appointed at the every sixth AGM. It is the subject to the ratification by the shareholder at AGM. मतलब अगर उनको लगता है, वैसे तो नॉर्मली सिक्स सिक्स एजीएम तक ही होता है, अगर आपको लगता है कि उसमें कुछ चेंजेस करना है, घटाना है, बढ़ाना है, ठीक है, तो उसमें एक ऑर्डिनरी रेजोल्यूशन आपको पास करना पड़ेगा और उसमें मतलब जो है ऑडिटर को जो है रीपॉइंट और मतलब जो भी डिस्क्वालीफाइड या जो भी अगर आपका कोई है तो नेक्स्ट ऑडिटर जो है अपॉइंट कर दिया जाएगा। जैसे फर्स्ट ऑडिटर जो है, पहला इसमें दो तीन चीज़ें हैं। पहला, अगर बोर्ड ऑफ डायरेक्टर कर रहे हैं तो आपके थर्टी डेज, अगर मेंबर्स कर रहे हैं तो विद इन द ninety days, ठीक है। और वो कब तक अपना एजीएम वो संभालेगा? फर्स्ट एजीएम तक। और उसमें मतलब जैसे ही उसका appointment हो जाता है तो appointment होने के बाद कंक्लूजन ऑफ द सिक्स एजीएम तक अपना जो वो उसको संभाल सकता है, ठीक है। और उसके बाद अपना जो है अपना वो आगे काम करेगा और आगे काम करने के बाद अगर शेयर होल्डर को ये लगता है कि इसमें कुछ घटाना चाहिए, बढ़ाना चाहिए, हटाना चाहिए इसको, तो उसमें वो जो है एक ऑर्डिनरी मीटिंग जो है, एक ऑर्डिनरी रेजोल्यूशन ये पास करेंगे, सिंपल रेजोल्यूशन, उसमें रीअपॉइंटमेंट उसकी जो कर सकते हैं और उसको पहले वाले जो ऑडिटर हैं उसको हटा सकते हैं। उनको लगता है कि भाई ये जो ऑडिटर है ये सही से काम नहीं कर रहा है, सही तरीके से हमारा जो काम है उसको नहीं कर रहा है या लापरवाही कर रहा है या गड़बड़ी कर रहा है, तो उसमें मतलब जो है उसको हटाया जा सकता है। और हटाने के बाद मतलब जो है उसको दोबारा से उसकी प्लेस पे नया जो पर्सन है उसको रीअपॉइंट किया जा सकता है। यहाँ पर कुछ चीज़ें आपको ध्यान रखनी पड़ेंगी कि नॉर्मली आपका जो ऑडिटर है वो कैसे अपॉइंट किया जाता है। सबसे पहले एक ऑडिट कमेटी बैठती है, ठीक है। वो क्या करेगा, shall consider all the qualification of experience of the proposed auditor, may call for the such information it may be deemed fit. वो क्या करेगा, एक ऑडिट मीटिंग बैठेगी और एक ऑडिट कमेटी बैठेगी, वो जो है ऑडिटर को बुलाएंगे कि भाई जो जो क्वालिफिकेशन के लिए अपना फिट समझते हैं अपने आप को, जैसे कैंडिडेट्स हमारे होते हैं तो ऐसे ही कैंडिडेट अपने आप को जो रिप्रेजेंट करेंगे, उनका बायोडेटा प्रोफाइल इनके पास जाती है, वो सारी प्रोफाइल को गो थ्रू करते हैं। Where the audit committee exist it shall recommend to the board of name of the proposed auditor. If ये जो है अपना ये जो मीटिंग है, ये मीटिंग जो मेंबर्स हैं, कमेटी है, कमेटी सारी बैठती है और कमेटी एक नाम जो वो फाइनलाइज करती है और फाइनलाइज करने के बाद बोर्ड ऑफ डायरेक्टर को भेज देती है। तो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर क्या करेगा, उसको फर्दर अप्रूवल दे देगा, वो कुछ वेरिफिकेशन करेगा और वेरिफिकेशन देने के बाद वो क्या करेगा, उसको क्या करेगा, अपना अप्रूवल दे देगा और अप्रूवल देने के बाद जो फर्दर रिकमेंडेशंस हैं वो हमारा जो है propose auditor to the members in the AGM. AGM में उसका नाम जो डिक्लेयर कर दिया जाए कि भाई हमारे अगले जो ऑडिटर हैं वो ये पर्सन रहेंगे। In case of disagreement board of director shall cite to the reason for the disagreement. मतलब उसमें वो देखेगा कि भाई क्या क्या चीज़ें हैं, उसमें गड़बड़ी अगर कोई है तो वो देखता है कि भाई बोर्ड ऑफ डायरेक्टर कहता है कि नहीं नहीं ये नहीं होना चाहिए, तो उसमें वो रीज़न देखता है कि भाई क्या क्या रीज़न है इसके, ठीक है। Where audit committee does not exist the board of director shall recommend to the member at the AGM. तो उसमें ऑर्डिनरी रेजोल्यूशन पास किया जाएगा, ये सारी मतलब सब चीज़ें आपकी इसमें ही हैं। Before the appointment a certificate of the consent must be obtain from the auditor. मतलब उसको ऑडिटर को अपॉइंट करने से पहले ऑडिटर का जो सर्टिफिकेट है वो कंसेंट जो सर्टिफिकेट है वो आपको लेना पड़ेगा। पता चले भाई आपने उसको अपॉइंट कर दिया और वो पर्सन बोले कि नहीं नहीं मैं तो मतलब मैंने तो कहीं दूसरे जगह ऑडिट का काम ले लिया है, मैं जो है वो नहीं करूँगा। Company shall file a notice to the registrar of company within the 15 days such meeting. E form ADT one, मतलब ऑडिट वन का जो फॉर्म होता है वो उस फॉर्म के अंडर रजिस्ट्रार ऑफ कंपनी को ये बता देगा कि हाँ भैया ये ऑडिटर है और ये हमारी कंपनी के ऑडिटर रहेंगे till the conclusion of the six AGM.
ठीक है, तो यहाँ तक ये जो पर्सन है वो सारा अपना जो प्रैक्टिकल स्टेप हमारे रहेंगे। सबसे पहले ऑडिट कमेटी बैठेगी, ऑडिट कमेटी जो वो सारा काम करेगी और ऑडिट कमेटी बैठ के एक पर्सन का नाम फाइनलाइज करेगी और फाइनलाइज करने के बाद बोर्ड ऑफ डायरेक्टर को दे देगी। बोर्ड ऑफ डायरेक्टर उसको देखेगा, सारा वेरीफाई करेगा, वेरीफाई करने के बाद उसका नाम सजेस्ट करेगा और उसको बोलेगा कि भैया एक कंसेंट फॉर्म जो हमें दे दो। अगर उनको लगता है कि भाई ये चीज़ें नहीं है तो वो कमेटी के साथ में डिस्कस करेगा भाई ये चीज़ें हैं और इस इस चीज़ पे मुझे नहीं लगता कि इस पर्सन को अपॉइंट करना चाहिए, तो ठीक है, तो कमेटी जो उस पर वर्क करेगी और वर्क करने के बाद दूसरे पर्सन को अपॉइंट कर दिया जाएगा। ठीक है, तो उसमें मतलब जो है एक <coughs> ऑर्डिनरी रेजोल्यूशन जो पास किया जाएगा और एजीएम में उसका नाम जो बता दिया जाएगा कि भाई इस एजीएम मतलब जो है उसमें ऑडिटर जो अपॉइंट करना है हमें, तो वो सारा जो भी कंक्लूजन हमारा होता है वो एजीएम में हमारा डिस्कस कर लिया जाता है। उसमें सारी चीज़ें हमारी बता दी जाती है कि भाई कौन कौन सा पर्सन किस किस तरीके से काम को करने वाला है। इसमें हमारा जो है audit committee is required to formed under the section 177 of the companies. ये ये मतलब जो है ये चीज़ें आपकी होनी चाहिए। किस किस को ऑडिट कंपलसरी, मतलब जो ऑडिट कमेटी है वो बनाना कंपलसरी है। किस किस को, एवरी लिस्टेड कंपनी और जितने भी पब्लिक कंपनी है जिनकी पेड अप कैपिटल 10 करोड़ से ऊपर या टर्नओवर 100 करोड़ से ऊपर है या आउटस्टैंडिंग लोन और डिबेंचर आपके 50 करोड़ से ऊपर है, तो ऐसे में ऑडिट कमेटी बनाना कंपलसरी है। ठीक है, टर्नओवर आपकी कितनी होनी चाहिए, पेड अप कैपिटल अगर आपकी 100 करोड़ है, टर्न मतलब 10 करोड़ और टर्नओवर अगर आपके 100 करोड़ और आउटस्टैंडिंग लोन अगर आपके 50 करोड़ से ज़्यादा है तो आपको एक ऑडिट कमेटी बैठानी चाहिए और ऑडिट कमेटी ही डिसाइड करेगी कि ऑडिटर हमारा कौन होगा। ऑडिट कमेटी बनाई ही इसलिए जाती है ताकि हम ऑडिटर को सिलेक्ट कर सकें। नॉमिनेशन करेंगे, जो भी उन्होंने रेमुनरेशन रहेगा अंडर सेक्शन 178, ठीक है, तो उसमें at least three director majority which shall be independent director, ठीक है, उसमें ऑडिट कमेटी में मतलब जो है तीन डायरेक्टर आपके होने चाहिए और तीन डायरेक्टर आपके इंडिपेंडेंट होने चाहिए, ठीक है, उसमें मोस्ट ऑफ द डायरेक्टर जो आपके इंडिपेंडेंट आपके होने चाहिए और इसमें अपनी जो ड्यूटीज़ है उसको प्रेस्क्राइब करेंगे। उनकी जो ड्यूटीज़ है वो अंडर सेक्शन 177, 4, 5 और 6 में ही मेंशन करी गई है कि उसको क्या क्या काम करना है, क्या क्या काम नहीं करना है, तो ये सारा जो वो अपना बताया गया। तो ये बताया गया है कि हमारे जो ऑडिट कमेटी है वो किस किस को बनाना कंपलसरी है। एज पर द 2000 रूल 2013 के अकॉर्डिंगली 177 के अकॉर्डिंगली ये बताया गया है कि भाई किस किस को बनाना कंपलसरी है अपना ऑडिट के लिए। तो यहाँ पर अगर जो अगर इन कंडीशन को फुलफिल करता है तो वहाँ पे ऑडिट कमेटी बनाना उसके लिए कंपलसरी है और जैसे ही वो ऑडिट कमेटी को बनाएगा तो ऑडिट कमेटी उसका नाम जो रिकमेंड करेगी और उसको आगे बताएगी कि भाई इस इस तरीके से ये काम को होना चाहिए।
ठीक है, तो जैसे ही वो इस काम को करेंगे तो वो अपना सारा जो है अपना रेमुनरेशन वगैरह जो सारा डिसाइड कर लेंगे कि भाई क्या क्या रेमुनरेशन आपका होना चाहिए, क्या क्या आपके ऑडिट की फीस रहेगी, क्या क्या रेमुनरेशन आपको मिलेगा, तो वो ऑडिट कमेटी ही डिसाइड कर लेगी। क्वालिफिकेशन क्या क्या होनी चाहिए, क्वालिफिकेशन डिस्क्वालिफिकेशन पे क्वेश्चन अवश्य आता है। ठीक है, एक चार्टेड अकाउंटेंट होना चाहिए, सबसे इंपॉर्टेंट चीज। To be appointed as the auditor of the company, मतलब सबसे पहले उसकी जो चार्टेड अकाउंटेंट है वो आपका होना चाहिए और उसको सीए का जो सर्टिफिकेट है उसके पास होना चाहिए, क्योंकि जब तक सीए का सर्टिफिकेट नहीं होगा तब तक आप auditor अपॉइंट नहीं हो सकते हो। A firm whose majority of the partner is chartered accountant are eligible to be appointed in the name of the firm. मतलब अगर एक पार्टनरशिप फर्म है तो पार्टनरशिप फर्म को भी ऑडिटर जो वो अपॉइंट किया जा सकता है पार्टनरशिप फर्म को, अगर उसके जितने भी मेजर मेंबर जो पार्टनर हैं वो अगर चार्टेड अकाउंटेंट हैं तो, मतलब चार्टेड अकाउंटेंट आपका होना चाहिए। ठीक है, However, only the partner who has the CA shall be the authorized to act and the signed on the behalf of the firm. अगर कुछ लोग पार्टनरशिप फर्म में जो कुछ लोग ऐसे हैं जो सीए कंप्लीट है, जिसमें कुछ लोग ऐसे हैं जिनके पास सर्टिफिकेट नहीं है, तो सिर्फ वही पर्सन एलिजिबल हैं जिनके सीए कंप्लीट है। कहने का मतलब यह है कि भाई अगर एक सिंगल पर्सन है तो उसकी सीए कंप्लीट होनी चाहिए, अगर फर्म है तो उसमें जो मेजर मेंबर हैं वो आपके सीए हैं तो वो भी मिलके आपका जो ऑडिट है वो कर सकते हैं। ठीक है, तो सीए जो है वो आपकी क्या हो गई, मिनिमम एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया हो गया टू बी एन ऑडिटर। ठीक है, डिस्क्वालिफिकेशन क्या है, अंडर सेक्शन 41 में ये बताया गया है, one forty, one forty one sub section 3 में ये बताया गया है कि भाई डिस्क्वालिफिकेशन कब कब होनी चाहिए, तो ये आपको ध्यान रखना है। क्या a body corporate other than LLP, अगर कोई भी पर्सन है मतलब एलएलपी के अलावा, लिमिटेड लायबिलिटी पार्टनरशिप के अलावा अगर कोई बॉडी कॉर्पोरेट है तो उसको डिस्क्वालीफाई कर दिया जाता है, वो उसको आप auditor appoint नहीं कर सकते। पार्टनरशिप फर्म या एलएलपी, तो इसके अकॉर्डिंगली मतलब यही पर्सन जो वो आपको अपॉइंट कर सकते हो आप ऑडिटर को, इंडिविजुअल, पार्टनरशिप फर्म और आपका एलएलपी। इसके अलावा कोई और पर्सन को आप अपॉइंट नहीं कर सकते हो, जैसे एचयूएफ को आप जो वो इसमें नहीं वो कर सकते हो, ट्रस्ट को आप नहीं कर सकते, या कोई और मतलब जो चीज़ें हैं आपकी तो उसको आप अपॉइंट नहीं कर सकते। ठीक है, ऑफिसर्स और एम्प्लॉय ऑफ द कंपनी, अगर कोई ऑफिसर है और एम्प्लॉय ऑफ द कंपनी है तो उसको आप auditor appoint नहीं कर सकते हो, क्योंकि उसका जो इंडिविजुअल इंटरेस्ट उसका कंपनी में है तो वहाँ पर ऐसे पर्सन को आप कभी भी auditor appoint नहीं करोगे तो वो डिस्क्वालीफाइड हो जाएगा। ठीक है, next, partner of the employ of the such aforesaid officer of the employ, मतलब अगर कोई पार्टनर है और एम्प्लॉय ऑफ सच अफोरसेड ऑफिसर और एम्प्लॉय, मतलब कोई पर्सन ऑफिसर है।
और उसका कोई पार्टनर है या उसके यहाँ कोई एम्प्लॉय है तो वो वो भी पर्सन जो है आपका इसमें काम नहीं कर सकता। एक तो ऑफिसर जो मतलब एम्प्लॉय है, एम्प्लॉय के यहाँ भी अगर कोई एम्प्लॉय काम कर रहा है तो वो भी उसका अपॉइंट नहीं कर सकते हो, आप उसको ऑडिटर अपॉइंट नहीं कर सकते हो। अ पर्सन और हिज रिलेटिव, कोई भी पर्सन और उसके relative holding securities and interest of the company, अगर आपने कोई सिक्योरिटीज वगैरह वहाँ से ले रखी है, मतलब आपके नाम पे कोई शेयर वगैरह है, तो आप उस कंपनी के ऑडिटर नहीं बन सकते हो। In debt of the company, its subsidiary और holding company associated with the five lakh, मतलब अगर आपने कोई लोन वगैरह ले रखा है या आपका उसमें इंटरेस्ट है अबव फाइव लाख, तो आप जो वो उसमें आपका या आपके रिलेटिव का कोई भी इंटरेस्ट उसमें है तो आप उस कंपनी के ऑडिटर बनने के लायक नहीं हो। ठीक है। Has given a guarantee of third person of the company और its subsidiary above the one lakh. ठीक है, एक लाख से ऊपर अगर आपने वहाँ का कोई पर्सन है, कोई एम्प्लॉय है या कोई उसके होल्डिंग या सब्सिडरी में कोई भी पर्सन है और उसकी आपने एक लाख से ऊपर की गारंटी दे रखी है, तो आप उसके appoint, appointment as an auditor आपका नहीं हो सकता है। ठीक है, अगर आपने खुद ने, मतलब आपने या आपके रिलेटिव ने किसी ने पाँच लाख तक का लोन लिया है कंपनी से, तो आप वहाँ पे जो है वो appointment, appointment आपकी नहीं हो सकती है। और अगर आपने किसी पर्सन की गारंटी दे रखी है कि हाँ भैया इसकी गारंटी मैं लेता हूँ एक लाख रुपए तक के, तो वहाँ पर भी आपकी जो है एक लाख रुपए तक की अगर आपकी एक लाख रुपए से ऊपर की अगर आपकी गारंटी है, नीचे है तो आपका चल जाएगा, इससे नीचे है तब आपका चल जाएगा। ठीक है, तो आप उसमें एक लाख से ऊपर है तो आप जो वो डिस्क्वालीफाइड हो जाओगे। A person firm having the business relation with the such company, अगर कोई पर्सन या फर्म है जिसका बिजनेस रिलेशन है उस कंपनी के साथ में, ठीक है, तो आप ऐसे में आप जो है वो appointment एज एन ऑडिटर आपका नहीं हो सकता। A person whose relative is director और employee of the director of such company, मतलब आपका जो रिलेटिव, आप या आपका कोई रिलेटिव जो है वो डायरेक्टर है या डायरेक्टर का एम्प्लॉय है, ठीक है, तो उस कंपनी में आप जो है एज एन ऑडिटर आप अपॉइंट नहीं हो सकते। कहने का मतलब यह है कि आप डायरेक्टली या इनडायरेक्टली उस कंपनी से एसोसिएटेड नहीं होने चाहिए। ये जो चीज़ें हैं आपकी स्टेटमेंट में पूछी जाती हैं, which of the following is an auditor qualification और डिस्क्वालिफिकेशन ऑफ एन ऑडिटर। ठीक है, तो कई बार आपसे ये क्वेश्चन पूछ लिया था। चलिए, a person in full time practice otherwise और holding appointment at more than twenty company, ये ट्वेंटी कंपनी का मोर झमेला है। अगर एक पर्सन ने, मतलब आपका जो ऑडिटर है उसने बीस कंपनियों से ज़्यादा के अगर ऑडिट ले रखे तो वो आपकी कंपनी का ऑडिट नहीं कर सकता। अगर किसी पर्सन का कोई लड़ाई झगड़ा चल रहा है उस कंपनी के साथ में, ठीक है, तो उसके दस साल तक मतलब आप जो है आपका appointment नहीं हो सकता उस कंपनी के साथ में।
A person is relative who is entirely engaged in the following activity, accounting और बुक कीपिंग, इंटरनल auditing, designing वगैरह, ये सारी सर्विसेज में अगर आपका कोई है तो उस मैनेजमेंट सर्विसेज में इंटरनल ऑडिट और इन सब चीज़ों में अगर आपका कोई पर्सन या उसका रिलेटिव अगर आपका है तो आप उस कंपनी के ऑडिटर नहीं बन सकते हो। ठीक है, तो यहाँ पर ये डिस्क्वालिफिकेशन आपकी हो जाती है। तो आपको क्वालिफिकेशन और डिस्क्वालिफिकेशन दोनों का आपको ध्यान रखना है। ठीक, चलिए टर्म्स एंड रोटेशन आपकी क्या रहती है ऑडिटर की, कि मतलब कैसे कैसे मतलब आप जो है ऑडिटर को जो है उसको रोटेशन कैसे कैसे कर सकते हो, ठीक है, कैसे कैसे मतलब आप उसको हटा सकते हो और कैसे कैसे आप उसकी आ, there are restrictions on the appointment of the auditor in listed company and all public company जिनकी पेड अप कैपिटल दस करोड़ से ऊपर है, ठीक है, और प्राइवेट कंपनी में जितने भी पब्लिक कंपनी है उनकी पेड अप कैपिटल दस करोड़ से ऊपर है तो उनके लिए रिस्ट्रिक्शंस हैं। ठीक है, प्राइवेट कंपनी अगर उसकी कैपिटल जो बीस करोड़ से ऊपर है, company having the public borrowing और उसकी जो टर्नओवर मतलब जो डिपॉजिट्स हैं फिफ्टी करोड़ से ऊपर हैं, ठीक है, तो यहाँ पर आपको जो है and individual auditor more than one term, यानी वन टर्म का मतलब है फाइव ईयर, और auditor firm for more than two terms. ठीक है, तो इसमें कहने का मतलब यह है कि जो सिक्स एजीएम वाला मैंने बताया था पाँच साल के लिए, वो आप उसको अपॉइंट करोगे ही करोगे और उसमें आप उसको जो है पाँच साल के बाद ही उसको रीअपॉइंट करोगे। उससे पहले अगर आपको लगता है तो आप उसमें चेंजेस कर सकते हो, अदरवाइज आप चेंजेस नहीं करोगे। ठीक है, removal first auditor after the term no reappointment, मतलब उसका टाइम, टाइम पीरियड खत्म हो गया तो उसको दोबारा से रीअपॉइंट नहीं किया जाएगा। इन बिटवीन टर्म्स तो आप जनरल मीटिंग में जाओगे। Subsequent auditor after the terms no reappointment, और in between the term within the approval of the central government. अगर आपको ऐसी चीज़ है तो आपको सेंट्रल गवर्नमेंट से अप्रूवल आपको लेना पड़ेगा, तभी आप जो उसमें जा सकते हो और उसके अकॉर्डिंगली आप काम कर सकते हो। ठीक है, तो कहने का मतलब ये है फर्स्ट ऑडिटर को आफ्टर द टर्म उसका रीअपॉइंटमेंट नहीं होता है और इसमें भी सब्सिक्वेंट ऑडिटर का रीअपॉइंटमेंट नहीं होता है। ठीक है, इन बिटवीन तो आप जनरल मीटिंग में जाओगे, ऑर्डिनरी, ऑर्डिनरी रेजोल्यूशन आप पास करोगे और उसको चेंज कर दोगे। ऐसे ही अगर आप सब्सिक्वेंट ऑडिटर है तो in general meeting with the approval of the central government, central government से आप अप्रूवल लोगे, अगर वो बोल देते हैं कि भाई ठीक है भाई आप काम कर लो, तो आप अपना जो सब्सिक्वेंट आप अपना जो रेजोल्यूशन पास करोगे और रेजोल्यूशन पास करने के बाद अपना जो आगे की चीज़ें हैं उसको कंटिन्यू कर सकते हो।
जब हम उसको रिमूव करेंगे ऑडिटर को तो उसमें कुछ चीज़ों का हमें ध्यान रखना है। क्या क्या ध्यान रखना है? कंपनी एक ऑडिटर को नोटिस भेजेगी और उसको रीजनेबल अपॉर्चुनिटी दी जाएगी to be heard and by passing the special resolution. मतलब उसको जो है एक नोटिस भेजा जाएगा और उसको बताया जाएगा कि भाई जैसे हमने उससे कंसेंट फॉर्म लिया था ऐसे ही उसको नोटिस भेजा जाएगा और उसको बताया जाएगा कि भाई हम आपको हटा रहे हैं because of the this reason, तो उसमें जो ये चीज़ें आपकी रहेंगी, ठीक है। The first board shall be pass resolution for the same and within thirty days shall be applies to the central government, ठीक है। तो वो बोर्ड जो है उसको पास करेगा और उसको जो है तीस दिन के अंदर अंदर वो अप्लाई हो जाना चाहिए। जैसे ही बोर्ड में पास हो गया कि हाँ भैया इसको हटा दिया जाए तो तीस दिन के अंदर अंदर वो जो है वो अप्लाई हो जाएगा, ठीक है। तो एक फॉर्म भरा जाएगा in case of Mumbai, Kolkata, Chennai और Noida, Ahmedabad, Hyderabad, Shillong is the regional director in the form ADT, मतलब फॉर्म जो आपको भरा जाएगा आपका। The company shall pass special resolution within the sixty days from the date of the receipt of the approval by the central government. तो उसको जो है सेंट्रल गवर्नमेंट से, उसमें मैंने बताया था सबसिक्वेंट ऑडिटर का कि सेंट्रल गवर्नमेंट से अप्रूवल लेना पड़ेगा। जैसे सेंट्रल गवर्नमेंट से अप्रूवल हो जाएगा तो उसमें सिक्सटी डेज के अंदर अंदर उसको जो वो नोटिस भेज दिया जाएगा कि भाई हम आपको हटा रहे हैं, ठीक है। तो ये चीज़ें मतलब आपके इसमें कहने का मतलब यह है कि भाई बोर्ड जो है वो आपको पहले परमिशन देगा, बोर्ड आपको बोल देता है कि भैया हटा दिया जाए तो आपको जो नोटिस भेजा जाएगा, आप अपने अगर आपको अपने बारे में कुछ कहना है तो आप बोर्ड में जाके अपना जो कह सकते हैं कि भाई ये चीज़ें हैं। तो उसमें जैसे ही आपकी जो मीटिंग है वो आपकी आती है तो आप उनको बता सकते हो कि भाई ये चीज़ें हैं हमारी, तो उनको जो है वो अपना बता बता सकते हो आप। ऐसे ही रेजिग्नेशन अगर आपको देना हो, ठीक है, तो उसमें आप जो है वो रिज़ाइन कर सकते हो, लेकिन आपको जो वो पहले नोटिस देना पड़ेगा। ऐसा नहीं है कि कल आप जाके बोल दो कि भैया मैं इस कंपनी से जो रिज़ाइन दे रहा हूँ या इस पद से मैं इस्तीफ़ा दे रहा हूँ, तो इस तरीके से मतलब आप जो नहीं कर सकते हो। तो उसमें आपको क्या करना पड़ेगा, अपना सारा जो डिटेल्स है वो अपनी बतानी पड़ेगी, एक नोटिस आपको देना पड़ेगा कंपनी को, ठीक है, कि भाई ये चीज़ें हैं, तो उस पर कंपनी जो अपना वर्क करेगी। तो स्पेशल नोटिस जो वो आपको देना पड़ेगा। और अगर आपकी कैजुअल वैकेंसी हो जाती है, जैसे अगर डेथ है, डिस्क्वालिफिकेशन अगर आपकी कोई है, तो उसमें थर्टी डेज में मतलब जो है उसको फुलफिल किया जाएगा, ठीक है। Resignation shall be first filled by the board of director. बाकी जो वो आपका उसमें नॉर्मल जो वो आपका रहेगा कि मतलब पहला आपका जो board of board of director fill करेगा तो थर्टी डेज में, और रेस्ट ऑफ दी अगर मेंबर्स करेंगे तो नाइन्टी डेज में, ठीक है। तो कैजुअल वैकेंसी का मतलब ये होता है कि अगर मान लो आपने कोई भी मतलब उसकी डेथ हो जाती है या इनकैपेसिटी हो जाती है या बाद में पता चलता है उसको डिसक्वालीफाइड हो गया है वो, तो उस सिचुएशन में आप जो वो पर्सन जो वो डिसक्वालीफाइड कर दिया जाता है, ठीक है। तो उस सिचुएशन में आपको जो है रिमूव कर दिया जाएगा।
नेक्स्ट आता है right and duties of the company's auditor, मतलब कंपनी के जो ऑडिटर होते हैं उसके कुछ राइट्स होते हैं, कुछ ड्यूटीज होती हैं जो कि उसको परफॉर्म करनी पड़ती है। तो वो राइट और ड्यूटीज आपकी इसमें डिस्कस करते हैं। राइट्स हमारे अंडर सेक्शन 227 में बताया गया है क्या क्या उसके राइट्स होते हैं, क्या क्या राइट्स होते हैं। बुक्स ऑफ अकाउंट को जो वो वेरीफाई करेगा, seek information and explanation from the officer of the company, मतलब जो ऑफिसर ऑफ द कंपनी है वहाँ से वो इन्फॉर्मेशन मांग सकता है। ब्रांच को विजिट कर सकता है जब अगर उसको लगता है कि भाई ये जो चीज़ें हैं, मतलब जो आपने बताई है, अगर आपके डिटेल से वो सेटिस्फाइड नहीं है तो ब्रांच में विजिट कर सकता है। To receive the notice of the AGM, AGM का नोटिस का उसको राइट होता है कि जितने जब भी एजीएम होगे तो उसको नोटिस भेजा जाएगा प्रायर 21 डेज बिफोर, ठीक है। Make any represent, representation which the company can send the all the shareholder और the read out at the AGM, मतलब उसका ये राइट होता है कि वो अपना सारा रिप्रेजेंटेशन दे, उसको बताए कि भाई ये एजीएम में ये चीज़ें आपकी हुई हैं, ठीक है। To take the advice from the expert, expert से एडवाइस लेने का उसका राइट होता है, ठीक है। ब्रांच ऑडिट रिपोर्ट को रिसीव कर सकता है, ठीक है। ऑडिट रिपोर्ट को साइन करने का उसका राइट होता है। रेमुनरेशन रिसीव करेगा, एजीएम को रिपीट करेगा, उसमें बोल सकता है, अटेंड कर सकता है, अटेंड करने का राइट होता है, ठीक है। एजीएम में बोलने का राइट होता है उसको। टू बी इंडेमनीफाइड और राइट ऑफ लियन, वो अपना जो मैंने राइट ऑफ लियन मैंने आपको पहले ही बता दिया था कि अपने जो वर्किंग पेपर है उसको अपना रख सकता है जब तक तो उसके लॉफुल चार्जेस पे नहीं हो जाते हैं। ड्यूटीज़ क्या क्या होती है? To give report to the member after the evaluation of the account, वो जो सारा है अपना शेयर होल्डर है उनको बताया गया कि भाई ये चीज़ें हैं आपके और इस इस तरीके से ये वेरिफिकेशन आपकी हुई है। Negative comment are given then report shall be include the result of actual position, मतलब अगर कोई नेगेटिव comment है, अगर आपको कोई लगता है कि भाई कोई गड़बड़ी है आपकी, तो उसको बताना चाहिए, ये उसकी ड्यूटीज़ बनती है कि उसको जो बताए कि भाई यहाँ यहाँ पर ये चीज़ें आपकी हैं। To attend the general meeting in the listed of the company, मतलब सारी जो लिस्टेड कंपनी है वो सारा जो है उसको रिपोर्ट वगैरह जो कंसीडर करे और अपना जो उसको रिप्रेजेंट करे, उसकी ड्यूटीज़ होती हैं, ठीक है। अपना उसको जो भी बैलेंस शीट है, जो भी फाइनेंशियल स्टेटमेंट उसने ऑडिट करी है, ऑडिट करने के बाद वो सारा समझाए, उसको एक्सप्लेन करे और एक्सप्लेन करने के बाद जो शेयर होल्डर है उनको सेटिस्फाई करे, ये उसकी ड्यूटी होती है। To certified the receipt and payment account in the report, मतलब उसको रिपोर्ट को सेटिस्फाई सर्टिफाइड करे और अपना जो भी रीजनेबल केयर और स्किल से मतलब अपनी जो ड्यूटीज़ है उसको परफॉर्म करें और राइटिंग में अपनी सारी चीज़ें अपनी जो वो एक्सप्लेन करें। अपने कहने का मतलब यह है कि रिपोर्ट में अपनी जो, जो भी उसकी रिपोर्ट होती है अपनी रिपोर्ट में ये चीज़ें एक्सप्लेन करें, राइट।
नेक्स्ट आता है ऑडिट रिपोर्ट। ऑडिट रिपोर्ट के बारे में पहले भी मैंने आपको बताया था कि ऑडिट रिपोर्ट एक ऐसा हथियार होता है जिसमें वो सारी चीज़ें मेंशन करता है। ऑडिट रिपोर्ट जो है वो अपने सबसे लास्ट में एंड एंड रिजल्ट होता है। ऑडिट प्रोसेस का जो एंड रिजल्ट जो होता है वो क्या होता है, ऑडिट रिपोर्ट। मतलब इसमें लास्ट में जो उसका रिजल्ट निकलता है वो क्या निकलता है, ऑडिट रिपोर्ट। जैसे हम कोई प्रोजेक्ट बनाते हैं तो प्रोजेक्ट रिपोर्ट जो है उसका एंड रिजल्ट है। उसमें जितने भी फाइनेंशियल स्टेटमेंट हैं, अपने जो लेंडर्स हैं, कस्टमर है, उसमें सारा जो है उसके बेसिस पे, ऑडिट रिपोर्ट के बेसिस पे अपना सारा डिसीजन लेते हैं। ऑडिट रिपोर्ट जो है वो उनके लिए एक बेस क्रिएट करती है, एक ग्राउंड क्रिएट करेगी जिसके बेसिस पे वो फर्दर डिसीजन लेंगे। ठीक है, तो जिसमें वो ये देखेंगे कि भाई जितने भी फाइनेंशियल जो ऑडिट उसने किया है उसको जो है ये चीज़ें अपनी सही करी है या नहीं करी है। मतलब जो ऑडिट रिपोर्ट को बहुत केयरफुली उसको जो है वो उसमें एक एक वर्ड की बहुत अहमियत होती है। उसने अपनी जो रिपोर्ट में लिख लिया उसको कोई माई का लाल बदलने वाला नहीं है। ठीक है, उसको बार बार बदला नहीं जाता है। तो एक बार जब फाइनल रिपोर्ट आपकी बन के तैयार होती है तो उसमें उसने जो कंक्लूजन लिख दिया वही कंक्लूजन आपका लास्ट तक रहता है। Report should be issued by the being unbiased और objectivity in the discharging of the function. मतलब अनबायस होना चाहिए और जो भी अपने जो ऑब्जेक्टिव है उसमें उसको प्रूव करना चाहिए और उसमें बताना चाहिए। मतलब हम कोई भी पार्शियलिटी किसी भी पर्सन के साथ में ना करें, क्योंकि कंपनी के फेवर में बात करना और उसमें कोई गलती अगर गड़बड़ी हुई है और आप उसको नहीं बता रहे तो आपका जो है वो दगाबाजी हो जाएगी शेयर होल्डर के साथ में, क्योंकि शेयर होल्डर ने आपको अपना समझ के अपॉइंट किया है और आप उनके साथ में धोखाधड़ी कर रहे हो। तो you should be unbiased और objective while discharging the function. मतलब जब भी आप अपनी ड्यूटीज फंक्शन को परफॉर्म करोगे तो आपको ये चीज़ बतानी चाहिए। ठीक है, चलिए, तो अपना ओपिनियन जो है वो ऑडिट रिपोर्ट में अपना बताएगा। ठीक है, तो दो, दो तरीके की चीज़ें होती हैं, अनमॉडिफाइड ओपिनियन या जिसको हम अनक्वालिफाइड रिपोर्ट भी बोलते हैं, और मॉडिफाइड ओपिनियन जिसको हम क्वालिफाइड रिपोर्ट भी कहते हैं। कई बार ये पूछ लेता है कि क्वालिफाइड रिपोर्ट क्या होती है और अनक्वालिफाइड रिपोर्ट भी क्या होती है। अनमॉडिफाइड ओपिनियन का मतलब क्या होता है कि जित, जितना भी चीज़ें आपने उसको दिखाई, जो जो आपने जवाब दिए, अगर वो सेटिस्फाइड रहेगा तो वो क्या करेगा, अनमॉडिफाइड ओपिनियन अपना देगा। Report the confidence among the user of the financial statement and annual report of the enterprise. It provide the मतलब उसमें जो जो चीज़ें अगर हम आपसे सेटिस्फाइड हैं तो वो अनमॉडिफाइड ओपिनियन अपना देगा। वो बताएगा कि हाँ भाई ये कंपनी जो है वो सही है, इसमें कोई गड़बड़ी नहीं है, इसमें कोई भी दिक्कत आपकी नहीं है, ऐसी कोई मेजर मिस्टेक हमें इसमें नहीं मिली है। दिक्कत कहाँ आती है?
दिक्कत आती है मॉडिफाइड ओपिनियन में। मॉडिफाइड ओपिनियन का मतलब क्या है कि अगर उसको लगता है कि भाई ये चीज़ें गड़बड़ी हुई है तो वो अपनी गड़बड़ी में वो लिख देगा, ठीक है। तो यहाँ पर अगर उसको ऑडिट वर्क में कोई भी चीज़ें आपकी लगती है नेचर ऑफ फाइंडिंग, तो वो मॉडिफाइड अपना ओपिनियन अपना दे देगा, मतलब उसको बता देगा कि भाई ये चीज़ें हैं, मतलब अपनी मर्जी से वो बताएगा कि भाई ये चीज़ें आपकी इसमें हैं। कब होता है? जब ऑडिट में एविडेंस में अगर उसको फाइंड आउट में कोई दिक्कत हुई है, उसको लगा कि भाई मटेरियल मिस स्टेटमेंट अगर आपकी है तो वो अपना सारा बताएगा कि भाई क्या क्या चीज़ें इसमें कंक्लूड करी हैं, या मिस स्टेटमेंट, कोई मिस्टेक, कोई फ्रॉड, इस तरीके की चीज़ें अगर आपकी हुई हैं तो वो अपना बताएगा, उसको वेरीफाई करेगा, उसको मतलब जो है बताएगा कि भाई मुझे ये दिक्कत आपकी लगी इन इन चीज़ों में, तो वो अपने जो उसमें जो वो मॉडिफाइड अपना ओपिनियन दे देगा, या उसको क्वालिफाइड रिपोर्ट बोल देते हैं, ठीक है। तो क्वालिफाइड रिपोर्ट का मतलब यही है कि वो उसमें लिख देगा कि भाई मुझे ये, ये गलतियाँ मिली। डिसक्वालीफाइड में आपका क्या करेगा, अनक्वालिफाइड रिपोर्ट में, अनक्वालिफाइड का मतलब क्या है कि हम आपसे सेटिस्फाइड है, आपने जो भी डेटा दिया, जो भी आपने डॉक्यूमेंट दिए वो सही थे, उसमें कोई गड़बड़ी आपकी नहीं थी। तो इस तरीके की जो चीज़ें हैं वो आपके अपना ओपिनियन बता देता है। तो ये कुछ फॉर्मेट्स हैं, ठीक है, कि title and address, subtitle, auditor opinion, basis of opinion, emphasis उसका क्या क्या था, मटेरियल अनसर्टेनिटी, ठीक है, उसका क्या क्या चीज़ें हैं, मैनेजमेंट रिस्पॉन्सिबिलिटी, ऑडिटर रिस्पॉन्सिबिलिटी। तो ये सारा मतलब जो है अपना रिपोर्ट फॉर्मेट रहता है, वो सारा फॉर्मेट जो अपना बताएगा, उसको एक्सप्लेन करेगा और एक्सप्लेन करने के बाद अपनी जो चीज़ें हैं उनको बताएगा। तो thank you guys for watching this video. I hope ये जो बेसिक बेसिक जो चीज़ें हैं आपके qualification, disqualification, appointment, removal, right, duties आपको समझ आ गई होंगी। ऑडिटर के क्या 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 चीज़ें रहती हैं, कैसे कैसे आप उसको अपॉइंट करोगे, कैसे कैसे आप उसको रिमूव करोगे, ऑडिटर रिपोर्ट क्या होती है। So thank you guys for watching this video. Next video में जल्द ही मिलेंगे हम आपको। नेक्स्ट वीडियो का जो हमारा टॉपिक रहेगा vouching and verification of the assets and liability, ठीक है, आपकी vouching, verification, valuation of the assets and liability, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसमें से भी क्वेश्चन आपका आता ही आता है। तो ये जो टॉपिक है हम लोग नेक्स्ट क्लास में करेंगे। आपको वीडियो कैसी लगी comment सेक्शन में ज़रूर बताइए। जो लोग हमारी वीडियो पर नए थे वो हमारी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और जुड़े रहिए हमारे साथ आगे आने वाली वीडियोस के साथ में। एक या दो क्लास में आपकी जो auditing है वो कंप्लीट हो जाएगी। तो इसमें आपको अकाउंटिंग एंड auditing का कंप्लीट पैकेज जो वो एक ही प्लेटफॉर्म पर आपको मिल जाएगा। तो keep smile and have a good day. तो थैंक यू गाइस, मिलते हैं जल्दी आपको नेक्स्ट वीडियो में।